Welcome to knowledge you must know. William Bentinck ने इंडिया का कल्चर चेंज करने में बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। इसके बाद कुछ समय बाद आया Lord Dalhousie. देखो Lord Dalhousie इंडिया पहुंचते ही एक कार्य किया। देखो एक बात बताओ जरा आप लोग कि ब्रिटेन जैसे देश से क्या सारा कच्चा माल रॉ मटेरियल मिलेगा? नहीं मिलेगा। तो कहां से मिलता था? भारत से मिलता था। भारत से लेकर जाओ कच्चा माल और फिर वहां से बनाकर लाकर बेच दें यहां। भाई क्या करना होगा हमें? लेकिन ये बताओ अगर भारत से कच्चा माल खरीदना चाहे और कोई ना बेचना चाहे तो अंग्रेजों को जबरन लेना होगा। तो जबरन में जनता राजा के सामने विद्रोह कर सकती है। बंगाल को छोड़कर कोई ऐसा एरिया नहीं था जहां राज्य भाई नहीं थे। Dalhousie बोला कि राजाओं को हटाकर राज्य हड़प लो और जनता में जबरन जो है चीज ले लो, और ये लोग सुनते नहीं है, है ना। तो Dalhousie ने भारत में आकर कहा कि पता करो कितने राज्य हैं। पता चला भाई कि टोटल सौ राज्य है मान लो, तो क्या करे Dalhousie, सबको मारकर राज्य छीन ले? समझदारी होगी। यदि ऐसा ये करने निकलते तो सब मिलकर मारते इन्हें। Dalhousie को पता चला कि सौ राज्य हैं मानो भाई मान के, तो Dalhousie ने कहा कि पता करो कितनों के पास बच्चे नहीं। पता चला दस के पास नहीं है, नब्बे के पास हैं। तो Dalhousie ने कहा कि जिसके पास बच्चा नहीं है वह कोई बच्चा गोद नहीं ले सकता और उनका राज्य हड़प लिया जाएगा। मतलब बच्चा नहीं है तो ये उनकी समस्या है। और भाई ये जो नब्बे राज्य बचे हैं इनको कहता था कि अगर बच्चा नहीं है तो ये उनकी परेशानी। मतलब ये देखो दस राज्य में ऐसे थे कि वहां पे कोई मतलब उत्तराधिकारी नहीं था, तो Dalhousie ने कहा कि भाई हड़प लेते हैं। लेकिन एक बात बताओ कि जो बाकी नब्बे राज्य थे इनको तो कहना था कि भाई उनके पास देखो, उन, उन्होंने कहा जो नब्बे राज्य बचे थे उन्होंने कहा कि भाई उनके पास देखो बच्चा नहीं है तो ये उनकी दिक्कत है, मतलब ये उनकी परेशानी है, आपको क्या दिक्कत है। लेकिन ये क्या कहेंगे, ये अंग्रेजों से नहीं कहेंगे नब्बे राज्य जो बचे थे कि भाई ये तो उनकी परेशानी है, आपको क्या दिक्कत। अंग्रेज समझते थे कि ये इंडिया को बहुत ज्यादा समझते थे, इनको पता था उल्टा होगा, ये नब्बे राज्य अपनी अपनी रानियों से जाकर कहेंगे कि देखो आज हम बाल बाल बच गए, धन्य मनाओ लाख लाख ऊपर वाले का शुक्र है कि कम से कम हमें एक चिराग तो बख्शा, भले ही पप्पू टाइप का। भाई जिसके जिसके पास बच्चा नहीं था उसका राज्य हड़प लिया गया। इसी को कहते हैं डॉक्ट्रिन सिस्टम या हड़प नीति।
और सबसे पहले जिसको हड़प लिया अंग्रेजों ने वो क्या था? महाराष्ट्र में है एक जगह सतारा, बहुत ज्यादा है लेकिन इंपॉर्टेंट है, जैसे सता, सतारा हो गए, फिर बाद में भी और भी थे, झांसी थे, नागपुर थे। अच्छा सोचो कि ऐसा मतलब आज होता तो बहुत से लोग क्या करते, शादी कर लिए होते। यदि ऐसा आज कोई सरकार नीति बना दे तो जो शादी नहीं कर रहे हैं, है ना, तो तुरंत शादी कर लिए होते। Dalhousie ने प्रॉफिट, देखो प्रॉफिट हो ज्यादा, इसलिए नहीं उन्होंने 1853 एडी में रेलवे लाइन लाई। और पहली रेलवे लाइन कहां से कहां तक चली? बॉम्बे से थाने। और अच्छा सोचो बॉम्बे में मराठा था और उस टाइम में जाते तो सब लूट लेते, तो कुछ बचता इनके पास। और सोचो कि अंग्रेजों लूट रहे हो तो उस समय उनको कोई भाई हेल्प भी ना मिलती हो, तो उस समय क्या होता था, कोई कम्युनिकेशन का साधन नहीं था, जैसे फेसबुक, व्हाट्सअप वगैरह, है ना, फोन वगैरह। और इसके लिए इन्होंने 1853 एडी में संचार व्यवस्था स्टार्ट किया, कम्युनिकेशन सिस्टम। दूर संचार के लिए एरिया में लेटर नहीं जाता था, है ना। अच्छा, जब पहले के जमाने में दूर संचार भाई बात करनी होती ना, कुछ लेटर लेटर वगैरह भेजना होता था, कोई संचार व्यवस्था तो था नहीं। एक एम्बेसडर था, कबूतर जा जा जा, कबूतर जाता था, बेचारे कबूतर को तो समझ नहीं आता था कि हो क्या रहा है। आज के बाद अंग्रेजों ने 1853 एडी में टेलीग्राम लाया, मैसेज भेजने का तरीका, और 1854 में डाक विभाग की स्थापना किया। और 1854 में Dalhousie ने पीडब्ल्यूडी स्टैब्लिश किया, पब्लिक वेलफेयर डिपार्टमेंट। अब काम ज्यादा बढ़ रहा था तो इसके लिए इनको क्लर्क भी चाहिए अंग्रेजी जानने वाले। इसके लिए 1854 एडी में इंग्लिश को सुधार करने के लिए एक कमीशन मतलब बनाकर हेड बना दिया, है ना, एक कमीशन बनाया, चार्ल्स वुड को उसको हेड बनाया, चार्ल्स वुड को। और इसने कहा कि रिपोर्ट दो भाई, क्या किया जाए इसके लिए। उसने रिपोर्ट दी और इसे कहा जाता है वुड्स एजुकेशन डिस्पैच, है ना। और इसी के अनुसार भारत में 1857 में तीन विश्वविद्यालय की स्थापना की गई और तीनों फेमस जगह पर, कलकत्ता, बॉम्बे और मद्रास। अच्छा बताओ, 1757 में प्लासी का युद्ध हुआ, आज कौन सा टाइम चल रहा है? 1857। और आज तक हम कह रहे थे कि all is well, all is well, लेकिन कोई बात नहीं। आज के बाद इंडिया का भाई जो दिमाग था घूमा।
हथियार उठाया, मार्केट में टहलने लग गए। और आप जानते हैं क्या हुआ? क्रांति हुई, और इतनी भयंकर क्रांति हुई, इसलिए इसे भारत का पहला स्वतंत्रता संग्राम कहा, कहा जाता है। यहां तक अंग्रेजों ने अपना टैलेंट दिखाया, थोड़ा सा अब हम अपना टैलेंट दिखाएंगे। देखो, Dalhousie ने दो कार्य किए। उसने पहला कार्य किया, ये चाहता था कि मैं भाई अवध का राज्य हड़प लूं, और 1856 में अवध का राज्य हड़पना चाहते थे, लेकिन अवध के शासक के पास बच्चा था और इसने अवध के शासक पर आरोप लगा दिया, ऐसा कह के कि इसने अवध के नवाब को गद्दी से हटाकर अवध पर कब्जा कर लिया। उसने कहा कि जो अवध है इसका प्रशासन थोड़ा मतलब ठीक नहीं चल रहा है। उसने कुशासन का एक आरोप लगाया और उसने उसकी गद्दी को हड़प कर उस पर कब्जा कर लिया। 1856 में सोशल वर्कर भाई बहुत पड़े थे इनके पीछे, अब कि आपने कहा था कि सुधार करेंगे, कुछ भी किया। 1856 में अंग्रेजों ने कहा भाई बताओ कि सुधार करना क्या है। उस समय छोटे-छोटे लड़कियों की शादी छोटे-छोटे लड़कों से हो जाती। मान लो भाई वो लड़का छोटा का छोटा ही रह गया तो भाई मान लो घटना दुर्घटना कुछ हुई तो लड़की ना तो कभी ससुराल गई और ना सास ससुर, विधवा हो गई, ऐसी कंडीशन थी। ईश्वर चंद्र विद्यासागर ने 1856 में एक क्या किया कराया था, मतलब इन्होंने एक एक्ट पारित करवाया, विधवा पुनर्विवाह। लेकिन सारा का सारा मामला रुक जाएगा क्योंकि 1857 में क्रांति हो गई। और हम लोग देखेंगे 1857 की क्रांति नेक्स्ट पार्ट में पूरा डिटेल से समझेंगे। यदि आप लोगों को वीडियो पसंद आ रही हो, आप लोग वीडियो देखिए तभी सपोर्ट करिए, पसंद आ रही हो तभी कीजिए, अरे सपोर्ट करो, शेयर करो, ठीक है, लाइक करो और सब्सक्राइब करो, करो इस चैनल को आगे बढ़ाओ। तो बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का, मिलते हैं आगे नेक्स्ट वीडियो में।